परमाणु बमों को रूस अपना सबसे बड़ा रक्षक मानता है।
रूस के परमाणु शस्त्रागार में ऐसे ऐसे परमाणु बम हैं जिन पर रूस की सुरक्षा और उसके दुश्मनों की तबाही का मुहर लगा है।
Putin की न्यूक्लियर कमांड इस वक्त पूरी तरह से एक्टिव है और वो अपने तमाम खतरनाक न्यूक्लियर हथियारों और उनके डिलीवरी सिस्टम को पूरी तरह से परख भी चुके हैं।
अब रूस का परमाणु ट्रिगर Putin के हाथों में है और Putin ukraine युद्ध के लंबा खींचने के लिए सीधे सीधे अमेरिका को दोषी ठहराते हैं। Putin के टारगेट पर अमेरिका क्यों है, इससे लेकर Putin चार दलीलें देते हैं। पहला, ukraine को नेटो में लाने का एक लंबे समय से चला आ रहा अमेरिकी प्रयास, जिसे Putin रूस की सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा बताते हैं। दूसरा, ukraine को हथियारों की अमेरिकी खेप ने लड़ाई को लंबा खींच दिया है। तीसरा, ukraine के लिए अमेरिकी समर्थन रूस के विनाश की मांग करने का एक बहाना है। और चौथा यह कि अमेरिका की नीतियां जल्द ही एक पूर्ण परमाणु युद्ध के लिए जिम्मेदार साबित हो सकती हैं। परमाणु बमों को रूस अपना सबसे बड़ा रक्षक मानता है। रूस के मुताबिक उसके परमाणु शस्त्रागार में ऐसे ऐसे परमाणु बम हैं जिन पर रूस की सुरक्षा और उसके दुश्मनों की तबाही की मोहर लगी है। Putin की न्यूक्लियर फोर्स के पास एक ऐसा परमाणु त्रिशूल है जिसकी मदद से जल, थल और नभ से एक साथ परमाणु हमला किया जा सकता है। एक ऐसा परमाणु त्रिशूल जिसका पहला कमांड सेंटर जमीन पर है, दूसरा कमांड सेंटर आसमान में है, तीसरा कमांड सेंटर समंदर की लहरों पर तैरता रहता है, वहीं चौथा और सबसे सीक्रेट कमांड सेंटर समंदर के अंदर पनडुब्बी में छुपा रहता है। रूस के परमाणु बम फूटने के बाद कैसी तबाही मचा सकते हैं, इसे लेकर रूस के सरकारी टेलीविजन पर खौफ का लाइव प्रसारण भी किया जाता है। बड़ा सवाल है, क्या रूस परमाणु युद्ध की दुनिया में नया धमाका करने वाला है? क्या समंदर बनेगा nuclear war का एपिसेंटर?
क्या रूस समंदर में परमाणु बम का जाल बिछा रहा है? क्या होगा अगर परमाणु बटन दबा और न्यूक्लियर हमला हुआ? Putin के टारगेट पर दुनिया के कौन कौन से शहर होंगे और अगर इन शहरों पर बम गिरा तो क्या होगा? New York, Paris, Washington D C, London, Berlin, Chicago, California, Los Angeles. ये नाम इसलिए क्योंकि Putin की रेंज इन शहरों तक है और अगर नाटो और अमेरिका ने उनके साथ न्यूक्लियर युद्ध शुरू किया तो Putin इन सभी शहरों को धूल में मिला देंगे। Putin का गुस्सा जलाकर राख कर देगा। ये बात बाइडन भी जानते हैं, मैक्रो भी जानते हैं, ऋषि सुनक भी जानते हैं और ओलाफ शॉल्स भी जानते हैं। Putin की न्यूक्लियर कमांड इस वक्त पूरी तरह एक्टिव है। वो अपने तमाम खतरनाक न्यूक्लियर हथियारों और उनके डिलीवरी सिस्टम को पूरी तरह परख चुके हैं।